नमस्कार दोस्तों, करंट अफेयर्स के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आइए क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला सवाल, हाल ही में कौन यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत बने? तो सही जवाब है आयुष्मान खुराना। दोस्तों 18 फरवरी को यूनिसेफ इंडिया ने हिंदी फिल्म अभिनेता आयुष्मान खुराना को बाल अधिकारों के लिए अपना राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया है। एक राष्ट्रीय राजदूत के रूप में खुराना यूनिसेफ को हर बच्चे के जीवित रहने, फलने फूलने और अपनी आवाज़ उठाने के अधिकार सुनिश्चित करने में मदद करेंगे। खुराना को यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में बच्चों के अधिकारों के लिए अग्रिम वकालत करने के लिए सम्मानित किया गया है। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में खजुराहो नृत्य महोत्सव की शुरुआत हुई है? तो सही जवाब है मध्य प्रदेश। दोस्तों, उनचासवें खजुराहो नृत्य महोत्सव में कला की उत्कृष्टता 20 फरवरी से खजुराहो के एम्पी थिएटर में दिखाई जाएगी। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने खजुराहो नृत्य महोत्सव 2023 का उद्घाटन किया। इस पर्व का समापन 26 फरवरी को होगा। समारोह में मध्य प्रदेश रूपांकर कला पुरस्कार प्रदान किया जाएगा और कलाकृतियों की एक प्रदर्शनी भी लगाई गई है। अगला सवाल, विश्व चिंतन दिवस कब मनाया जाता है? तो सही जवाब है 22 फरवरी को। दोस्तों, विश्व चिंतन दिवस यानी कि थिंकिंग डे हर साल 22 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व चिंतन दिवस 2023 की थीम हमारी दुनिया हमारा समृद्ध भविष्य, पर्यावरण और वैश्विक गरीबी है। वर्ल्ड थिंकिंग डे को पहले थिंकिंग डे के नाम से जाना जाता था। 1999 में दुबई सम्मेलन के दौरान थिंकिंग डे को वर्ल्ड थिंकिंग डे का नाम दे दिया गया। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल ओम प्रकाश कोहली का निधन हो गया? तो सही जवाब है गुजरात। दोस्तों, ओपी कोहली 2014 से 2019 तक गुजरात के 19वें राज्यपाल थे। उन्होंने मध्य प्रदेश और गोवा के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार भी संभाला था। वो भारतीय जनता पार्टी के एक अनुभवी नेता थे। वह एक प्रमुख शिक्षाविद और दिल्ली में भाजपा के पूर्व अध्यक्ष भी थे। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस क्षेत्र के लिए भारत का पहला एआई चैटबॉट एमा कृषि एआई लॉन्च किया गया? तो सही जवाब है कृषि क्षेत्र। दोस्तों, राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल ने इसे कृषि ओडिशा 2023 के समापन सत्र में लॉन्च किया। एमा कृषि एआई चैटबॉट किसानों को सर्वोत्तम कृषि पद्धतियों को अपनाने में मदद करेगा। यह किसानों को 40 से अधिक वाणिज्यिक और सहकारी बैंकों से सरकारी योजनाओं और ऋण उत्पादों में भी मदद करेगा।
अगला सवाल, हाल ही में किसको शिवसेना प्रमुख घोषित किया गया है? तो सही जवाब है एकनाथ शिंदे। दोस्तों 21 फरवरी को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारी बैठक के बाद पार्टी का मुख्य नेता घोषित किया गया। शिंदे के नेतृत्व वाली सेना गुट को चुनाव आयोग ईसी द्वारा शिवसेना नाम और धनुष और तीर प्रतीक आवंटित किया गया है। एकनाथ शिंदे को पार्टी का नाम और प्रतीक मिलने के बाद राष्ट्रीय कार्यकारी की ये पहली बैठक थी। अगला सवाल, ईवी परिवर्तन को बढ़ावा देने के लिए ईयू द्वारा किस वर्ष से गैस और डीजल कार की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा? तो सही जवाब है 2035। दोस्तों, इलेक्ट्रिक वाहनों ईवीएस परिवर्तन को बढ़ावा देने के लिए यूरोपीय संसद ने 2035 से यूरोपीय संघ में नई गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए कानून को मंजूरी दे दी है। नया कानून 2035 से नई यात्री कारों और हल्के वाणिज्यिक वाहनों के लिए शून्य कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन का मार्ग निर्धारित करेगा। अगला सवाल है, हाल ही में किसने मिस्र के काहिरा में आईएसएसएफ विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? तो सही जवाब है तिलोत्तमा सेन। दोस्तों, तिलोत्तमा सेन ने भारत के लिए दूसरा कांस्य पदक जीता। वो जीरो दशमलव एक के न्यूनतम संभावित अंतर से स्वर्ण पदक से चूक गई। ग्रेट ब्रिटेन के सियोनायद मैंकिटोस ने स्वर्ण पदक जीता। वहीं स्विट्जरलैंड की ओलंपिक चैंपियन नीना क्रिस्टन ने रजत पदक अपने नाम किया। रुद्राक्ष पाटिल ने इससे पहले पुरुषों की एयर राइफल में स्वर्ण जीता था। अगला सवाल, हाल ही में किसको ढाका में प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सही जवाब है डॉक्टर महेंद्र मिश्रा। दोस्तों, डॉक्टर महेंद्र मिश्रा ओडिशा में स्वदेशी भाषाओं के प्रचार के लिए एक भारतीय शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। डॉक्टर मिश्रा यह पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं। उन्होंने ओडिशा के हाशिए पर भाषाओं की भाषा, संस्कृति और शिक्षा को बचाने पर काफ़ी काम किया है। उनके इसी कवायद के लिए यह पुरस्कार उनको प्रदान किया गया। अगला सवाल है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शराब की खपत को कम करने के लिए नई आबकारी नीति को मंजूरी दी है? तो सही जवाब है मध्य प्रदेश। दोस्तों, मध्य प्रदेश कैबिनेट ने नई आबकारी नीति को मंजूरी दे दी है। इस नई आबकारी नीति के तहत शराब की दुकानों से जुड़े आहत या पीने के क्षेत्र और दुकान या बार बंद किए जाएंगे। नई आबकारी नीति शराब की खपत को हतोत्साहित करने के लिए बनाई गई है। तो दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।